Hello everyone, I am Pramod from Indian English Grammar. एक बार फिर से स्वागत है आपका Indian English Grammar में, जिसमें हम आपको दूसरी सीरीज़ हमारी जो है नई वॉइस के सीरीज़ में Day 2 का वीडियो लेकर आया हूँ। तो जैसा कि मैं आपको बता दूँ कि डे फर्स्ट में मैंने आपको वॉइस का एक परिचय बताया था, जिसमें ये सारा कुछ बताया जा चुका है कि किस टेंस का जो है पैसिव बनाया जाता है, उसका डायग्राम क्या होता है और साथ में फार्मूले जो होते हैं, स्ट्रक्चर किस तरह से बनाया जाता है, वो सब कुछ बताया गया है। और आज के डेट में हम आपको केवल प्रेजेंट के Indefinite Tense का जो है किस तरह से पैसिव बनाते हैं इसके बारे में बताऊंगा। लेकिन एक चीज़ें याद रखना गाइज, पहले भी वीडियो में मैंने बताया और इस वीडियो में फिर से बता रहा हूँ कि अगर आपको वॉइस सीखना है, वॉइस आपको नहीं आता तो 100% आ जाएगा, इस बात की गारंटी है। लेकिन उसके पहले आपको टेंस बहुत अच्छी तरह से आना चाहिए। अगर आपको टेंस आता है तो पक्का है कि आप वॉइस को बिल्कुल आसानी से कर लेंगे, ठीक है। तो इस बात को अच्छी तरह से आप समझ लीजिए पहली बात, और नहीं समझ में आता है तो पीछे के वीडियो को आप देख लीजिए और उसमें सारा का सारा टेंस आपको पढ़ाया गया है, ठीक। तो आज के भी डेट में मैं आपको सारे एक्सरसाइज देने के पहले आ, मैं आपको एक बार शॉर्टली बता दूं सबके बारे में, जो इंट्रोडक्शन है इसका शॉर्ट में। जैसे कहने का मतलब किन टेंसों का वॉइस बनाया जा सकता है, पैसिव वॉइस शॉर्टली जान लीजिए, नोट कर लीजिए। Present indefinite, present continue, present perfect, past indefinite, past continue and past perfect, future का इंडेफिनिट और फ्यूचर का परफेक्ट टेंस, राइट। इतने टेंसों का पैसिव वॉइस बनाया जाता है और किसी का पैसिव वॉइस नहीं बनाया जा सकता, राइट। अब हम बात करें कि क्या ऐसे सेंटेंस कौन से होते हैं जिनका पैसिव वॉइस बनाया जाता है। तो गाइज ऐसे सेंटेंस जो इन टेंसों से होते हैं उन्हीं का पैसिव वॉइस बनाया जाता है, लेकिन उन टेंसों के जितने भी सेंटेंस होंगे उन वर्ब के साथ में एक ऑब्जेक्ट होना अति आवश्यक है। अगर ऑब्जेक्ट नहीं है जिस सेंटेंस में वर्ब के साथ में, तो उसका हम पैसिव वॉइस नहीं बना सकते, राइट। अब हम बात करें ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो ऑब्जेक्ट जान लो, जिस शब्द पर क्रिया का प्रभाव पड़ता है उसे हम ऑब्जेक्ट कहते हैं, राइट। ऑब्जेक्ट दो प्रकार के होते हैं, एक आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और दूसरा आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हम सारे के सारे नॉन लिविंग थिंग्स को कहते हैं और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो सारे के सारे लिविंग थिंग्स होते हैं, ठीक। जैसे एग्जाम्पल में एक सेंटेंस यहाँ पे है present Indefinite का कि मैं किताब पढ़ता हूँ। तो मैं किताब पढ़ता हूँ, ता हूँ से पता चलता है कि यह प्रेजेंट के Indefinite Tense का है।
और किताब पढ़ने का जो प्रभाव है गाइस वह किताब पर पड़ रहा है। तो एक ऑब्जेक्ट यहाँ पर है और किताब एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, राइट ना, जो नॉन लिविंग थिंग्स है, ठीक। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का जितना भी सेंटेंस होता है जिसमें वर्ब के साथ में ऑब्जेक्ट रहे तो उनका हम पैसिव कैसे बनाते हैं वो सारे affirmative, negative, what type, why type सारे एग्जाम्पल मैं इस टेंस में बताऊंगा, इस सीन में आपको वीडियो में बताऊंगा, राइट। तो एक बार फिर से हम डायग्राम को जान लेते हैं गाइस कि जैसे active voice में हमारा सब्जेक्ट होता है, फिर वर्ब होता है, फिर ऑब्जेक्ट होता है, ठीक। लेकिन पैसिव में बस थोड़ा सा उल्टा हो जाता है कि सब्जेक्ट जो होता है वो लास्ट इसके ऑब्जेक्ट की जगह ले लेता है और ऑब्जेक्ट जो होता है पैसिव वॉइस में वो सब्जेक्ट की जगह ले लेता है, और वर्ब जो होता है वर्ब का वो वहाँ पे फर्स्ट फॉर्म होता है, यहाँ पे हो जाता है थर्ड फॉर्म। अब जो हमारा ऑब्जेक्ट होता है वह ऑब्जेक्ट अगर सिंगुलर नंबर है तो इज लगाकर वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखते हैं। अगर वह जो ऑब्जेक्ट है वह प्लूरल नंबर है तो आर लगाकर वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखते हैं, राइट ना, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं और देखेंगे भी, राइट। आर इनमें कोई परिवर्तन नहीं होता, बस यही चीज़ें हैं कि ये सब्जेक्ट जो होगा वो उसमें के हिसाब से ऑब्जेक्ट की जगह हो जाएगा और ऑब्जेक्ट जो होगा वो सब्जेक्ट के हिसाब जगह पे हो जाएगा पैसिव वॉइस में, ठीक। तो अब हम आपको लेकर चलते हैं कि किस तरह से हम पैसिव वॉइस बनाते हैं, ठीक। तो हमने कहा ना कि प्रेजेंट के Indefinite Tense का मैं आपको इसमें सिखा रहा हूँ। अगर आपको प्रेजेंट का Indefinite Tense समझ में आ गया तो मानो आपको प्रेजेंट का कंटिन्यू भी आ गया, पास्ट का भी कंटिन्यू, मतलब सब आसानी से समझ जाएंगे अगर आपको एक टेंस कोई अच्छे से आ गया तो। तो मैं तो चाहूँगा कि सच में अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं या पैसिव वॉइस वॉइस सीखना चाहते हैं तो एक वीडियो को अच्छी तरह से समझ लो, बाकी आपको खुद आ जाएंगे, ठीक है। तो इधर जितना भी मैंने सेंटेंस लिखा है ये active voice है और इधर जितना भी मैंने लिखा है वो सब पैसिव वॉइस, बीच में यहाँ पे स्पेस देकर लिखा गया है ताकि आपको समझने में दिक्कत न हो। हर तरह का एग्जाम्पल, ऐसा कोई एग्जाम्पल नहीं जो आप किसी बोर्ड एग्जाम, एग्जाम में देने जा रहे हैं या फिर आप किसी कंपटीशन एग्जाम में देने जा रहे हैं तो प्रॉब्लम होगी, ठीक। अब सारे के सारे टेंस का तो मैं इसमें बताऊंगा आपको, और सारा वीडियो एक साथ बनाया जा सकता था लेकिन आपको एक एक करके पढ़ाऊंगा बिकॉज आप छोटे बच्चे भी हो सकते हैं और बड़े बच्चे भी हो सकते हैं। तो इंग्लिश में कैसे पहचानेंगे भाई, इंग्लिश में भी पहचान बताई गई एक टेंस को कैसे पहचानेंगे, और हिंदी में भी बताई गई है। एक तो आप ग्रामर वाला जो मेरा चैनल है इस पे जिस पे आप पढ़ रहे हैं अभी, इसको सब्सक्राइब करो और सारे टेंस देख लो। और एक स्पोकन का भी चैनल है जिसका नाम है Indian English स्पीकिंग क्लास Tariyary, स्पेस कहीं नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये भी सर्च करो, उसमें भी आपको बताया गया है, ठीक है। तो ग्रामर और सारी चीज़ें आपको बताई गई और आपको पहले से आता है तो बड़ी अच्छी बात है, ठीक।
तो जैसे इंग्लिश में एक सेंटेंस भाई जब भी आता है, चाहे आप इंग्लिश मीडियम में हो चाहे आप हिंदी मीडियम में हो, तो जब भी आता है कि active से पैसिव में चेंज करें तो इंग्लिश ही लिखा आता है जिसका आपको पैसिव बनाना होता है, ठीक। तो यहाँ पे इंग्लिश लिखा हुआ है, इसका आपको पैसिव बनाना है, तो आपको पहचानना है कि यह सेंटेंस आपका प्रेजेंट के इंडेफिनिट में है या नहीं है, ठीक। बिल्कुल आसान सा नियम होता है गाइस, और आप यहाँ देख सकते हैं नियम आप पिछले वीडियो में भी देख सकते हैं, और सिंपली यहाँ पे मैंने आपको समझाया। अभी आप शुरू करते हैं। पहला अफर्मेटिव सेंटेंस है, ठीक। तो अफर्मेटिव सेंटेंस है कि आई रीड ए बुक। याद रखना ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है और ये क्या है आपका ऑब्जेक्ट है, जैसा कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। ऑलराइट, अब हमको क्या करना है, पैसिव जब बनाएंगे तो ये देखो ए बुक जो है वो ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट की जगह पर आ गया, आ गया कि नहीं आ गया। फिर हमने देखा कि बुक जो है वो सिंगुलर नंबर सब्जेक्ट है, कहने का मतलब जो बुक है वो सिंगुलर ऑब्जेक्ट है, तो इसलिए हमने यहाँ पे इज लगा करके इस वर्ब का थर्ड फॉर्म यहाँ पे लगाया। याद रखना रीड का थर्ड फॉर्म रीड ही होता है, सेकेंड फॉर्म भी रीड ही होता है। उसके बाद में जो आपका सब्जेक्ट था उसको चेंज करके हमने यहाँ पे सब्जेक्ट के नाम से मतलब ऑब्जेक्ट के जगह पे रखा है और उसके पहले हमने बाई लगा दिया। तो ये बाई लगा करके हम इस ऑब्जेक्ट को, मतलब यह जो सब्जेक्ट होता है यहाँ पे आके ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो ऑब्जेक्ट क्या होता है आप यहाँ देख लो, सारे के सारे प्रोनाउन ऑब्जेक्ट होते हैं और साथ में लिविंग जो होता है वो क्या होता है, लिविंग जो होता है वो आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, राइट। तो ये जब भी हम इस सब्जेक्ट को यहाँ पे ऑब्जेक्ट के रूप में रखेंगे तो उसके पहले हम बाई अति आवश्यक लगाएंगे, राइट। अगर आप बाई नहीं लगाएंगे तो ये पैसिव फॉर्म नहीं कहा जाएगा, ना इसका पैसिव फॉर्म बन पाएगा फिर, ठीक। अब हम आते हैं निगेटिव सेंटेंस ले लेते हैं। तो जैसे निगेटिव सेंटेंस है कि I do not read a book, उसी सेंटेंस का मैं बना रहा हूँ, ठीक। I do not read a book, इसका अंग्रेजी वैसे ही होगा जैसे ऊपर वाला है, सेम टू सेम। तो हमने कहा a book is not read by me, ये लो निगेटिव बन गया। अब आ जाओ आप इंट्रोगेटिव में, तो इंट्रोगेटिव में व्हाट टाइप वाला, do I read a book, क्या मैं एक किताब पढ़ता हूँ, हिंदी में बता दे रहा हूँ, ठीक है, क्या मैं एक किताब पढ़ता हूँ। और यहाँ पे है is a book read by me, simple वही सारा है ना। तो बात को समझना, इज भाई अगर यह जो बुक है या इस active voice का जो ऑब्जेक्ट है वो अगर सिंगुलर है तब तो हम इज लगाकर वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाकर वहाँ पे हम उसके हिसाब से ऑब्जेक्ट रखेंगे। अगर ये प्लूरल होगा तो आर लगाएंगे। अभी आगे आपको आर का भी एग्जाम्पल दूंगा, ठीक। तो ऐसे में आपने इसका ये बना दिया, ठीक है ना।
अब आगे आ जाते हैं हम व्हाट टाइप की जगह वाई टाइप वाला ले लेते हैं। तो वाई टाइप वाला देखो, which book do I read, which book do I read. अब इसका बन गया कि which book is read by me, simple sentence है। तो इसका भी हिंदी आप चाहो तो नोट कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और सिंपल है बिल्कुल, आप आसानी से समझ सकते हैं जैसे हमने यहाँ पे हिंदी बताया। और आप एक बार फिर से नोट कर लो, जरूरत लगे। जैसे इसका हिंदी है कि मैं एक किताब पढ़ता हूँ, और इसका हिंदी है कि मेरे द्वारा एक किताब पढ़ी जाती है या एक किताब मेरे द्वारा पढ़ी जाती है। बात को समझिएगा, इसमें है कि मैं एक किताब पढ़ता हूँ, उसी सेंटेंस को हम इसमें कह रहे हैं एक किताब मेरे द्वारा पढ़ी जाती है, ठीक। तो यह सेंटेंस हिंदी का अलग होता है, यह हिंदी का अलग होता है। कहने का मतलब सेंटेंस एक ही होता है, कहने के या बोलने के तरीके जो होते हैं वो अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है। अब आगे आ जाते हैं भाई। अब हमने प्लूरल थोड़ा बनाने की कोशिश की है, प्लूरल सब्जेक्ट लेकर के, ठीक है। अभी ऑब्जेक्ट सिंगल ही है। तो they affirmative sentence, they eat mango. और भी एग्जाम्पल बहुत सारे हैं गाइस, लगे रहिए, बने रहिए। They eat mango, they the mango is eaten by them. याद रखना, हमने यहाँ मैंगो यहाँ पे ऑब्जेक्ट था, दे सब्जेक्ट था और ईट जो था वो वर्ब था। तो अब हमने क्या किया, इस डायग्राम के हिसाब से मैंगो को क्या कर लिया हमने, सब्जेक्ट के रूप में रख दिया है ना, जो कि उसमें ऑब्जेक्ट था, लेकिन हम उसे ऑब्जेक्ट नहीं बल्कि उसको हम ऑब्जेक्ट के ही रूप में यहाँ पे डायग्राम में दिए हैं, जबकि वह यहाँ पे आकर के सब्जेक्ट बन जाता है, ठीक, पैसिव वॉइस में, ठीक है। तो पैसिव सब्जेक्ट हम इसे कह सकते हैं। बात का समझ आ रहा है? तो ये पैसिव सब्जेक्ट हो गया। द मैंगो इज के बाद में ईट का थर्ड फॉर्म लगाया हमने क्योंकि मैंगो सिंगुलर ही है। The mango is eaten by them, by they का जो ऑब्जेक्ट बनेगा वो बन जाएगा देम, ठीक है, ऑलराइट। अब उसका निगेटिव आप देख लो यहाँ पे, they do not eat mango, the mango is not eaten by them. Do they eat mango, क्या वे आम खाते हैं? Is the mango eaten by them, क्या उनके द्वारा आम खाया जाता है? नेक्स्ट है which mango do they eat, वे कौन सा आम खाते हैं? Which mango is eaten by them, उनके द्वारा कौन सा आम खाया जाता है, ठीक है। तो हिंदी भी बता दे रहा हूँ, जहाँ जरूरत पड़े वहाँ पर नोट कर लेना। प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट, अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो हंड्रेड परसेंट चीज़ें सीख जाएंगे, ठीक।
अब यहाँ पे हमने जो ऑब्जेक्ट है गाइस वो सिंगुलर की जगह प्लूरल रख लिया है ताकि आपको आर का भी यूज समझ में आ जाए। जैसे मैंने कहा कि वी प्लांट ट्रीज, हम पौधे लगाते हैं या पेड़ लगाते हैं। अब उसका जो पैसिव बनेगा the trees are planted by us. तो क्या हुआ, यहाँ पे ऑब्जेक्ट ट्री था, सब्जेक्ट वी था, तो वी का ऑब्जेक्ट अस बन गया यहाँ पे बाय अस लगा करके, ठीक है। और उसके बाद में ये प्लूरल था इसलिए हमने आर और प्लांट को प्लांटेड थर्ड फॉर्म बना दिया, तब अंग्रेजी बन गया the trees are planted by us, ठीक है। वैसे ही सेम टू सेम नेगेटिव बना सकते हैं, we do not plant trees, the trees are not planted by us. Do we plant trees, are the trees planted by us, ठीक है। अब फिर यहाँ पे which trees do we plant, which trees are planted by us. कहने का मतलब फार्मूला भी आप पकड़ लो बिल्कुल आसानी से। इसमें इज ईटन था, इसमें इज नॉट ईटन था, इसमें इज सबसे पहले रख लिया, मतलब जो हेल्पिंग वर्ब इसमें थी यहाँ पे पहले आ गई, और इसमें भी वही बात है, इसमें भी वही बात, इसमें क्या था थोड़ा सा डिफरेंट था। मतलब कहने का मतलब अगर आपको Translation आता है तो मानो तो ये भी सब आ गया। तो याद रखना कि प्रेजेंट के इंडेफिनिट में चाहे अफर्मेटिव सेंटेंस हो, चाहे निगेटिव हो, चाहे इंट्रोगेटिव हो, इसका जब भी पैसिव फॉर्म बनाएंगे तो ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट के हिसाब से इज आर एम का ही प्रयोग किया जाएगा और किसी सेंटेंस का या और किसी शब्द का हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग नहीं किया जाएगा। सेम टू सेम वैसे ही आप आगे भी सारी चीज़ों को देख सकते हैं और ऐसे ही चेंजिंग होती है गाइस बिल्कुल। यहाँ भी देख लो, राजू ईट्स फ्रूट्स है ना, और यहाँ पे आर लगा के ईटन बाय राजू, सिंपल है बिल्कुल। देखो कैसे चेंज हो रहा है, ठीक है। कहने का मतलब राजू यहाँ पे लास्ट में हो गया, बिकॉज राजू तो एक नाउन सब्जेक्ट है ना, तो राजू का जो ऑब्जेक्ट बनेगा वो राजू ही बनेगा, ठीक है। जो आपके प्रोनाउन होते हैं उन प्रोनाउन का जो है ऑब्जेक्ट चेंज होता है, लेकिन जो नाउन होता है उसका ऑब्जेक्ट चेंज नहीं होता, वही शब्द रहेगा, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे ही सिंपली आप इसमें भी देख सकते हैं। कहने का मतलब जब अगर ऑब्जेक्ट सिंगुलर रहेगा तो इज लगा करके वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा के बाई के बाद में जो है सब्जेक्ट रख देंगे, या अगर ये ऑब्जेक्ट जो होगा सिंगुलर होगा, प्लूरल होगा तो आर लगा करके रख देंगे, ठीक। तो ऐसे ही आप यहाँ पे भी सारे के सारे एग्जाम्पल देख सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पे एक अलग है, जैसे मैंने आपको कुछ हिंदी बता दिया है ताकि आप हिंदी को भी आसानी से समझ सकें।
जैसे मैं इसमें हिंदी नहीं बताना चाह रहा था स्टार्टिंग में, लेकिन यहाँ पे बता भी दे रहा हूँ, दिखा दे रहा हूँ, आप देख लो। जैसे हिंदी है कि वह चाय पीता है, तो यहाँ पे उसका हिंदी बदल जाएगा, ये active voice है, ठीक है, और ये पैसिव हो जाएगा, चाय उसके द्वारा पिया जाता है। वह चाय नहीं पीता है, चाय उसके द्वारा नहीं पिया जाता है। क्या वह चाय पीता है? क्या उसके द्वारा चाय पिया जाता है? वह कैसी चाय पीता है? उसके द्वारा कैसी चाय पी जाती है, ठीक है। अच्छा, जो बोलने के तरीके हैं गाइज, आप इसे अपने तरीके से भी बोल सकते हैं। मैंने कहा चाय उसके द्वारा पिया जाता है, आप ऐसा भी कह सकते हैं कि उसके द्वारा चाय पिया जाता है, कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसे भी बोल सकते हैं, ठीक। तो इन सेंटेंसों को बोलने के लिए तो आप चाहे जैसे बोल दीजिए, लिखने के लिए जो रूल्स होना चाहिए उस रूल्स के बेस पर ही हम कर पाएंगे, ठीक। तो गाइज उम्मीद है कि यह जो है आपका पूरा का पूरा टेंस या पूरा का पूरा active या पैसिव वॉइस जो भी है यह समझ में आ चुका होगा। और साथ में मैं आपको आगे कुछ Translation के तरीके बता दूं। कभी-कभी क्या होता है कि जो भी सेंटेंस आते हैं हिंदी में, तो उनका अगर आपको पैसिव बनाना है तो आप हिंदी में जैसे नीचे बताया मैंने वैसे बना लो, या अगर आपको इंग्लिश में दिया गया उसका पैसिव बनाना है तो बस उसकी पहचान आपको आनी चाहिए। पहचान लेंगे तो आप आसानी से उसका जो है Translation पैसिव वॉइस में कर देंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा नई चीज़ें। ये देखिए नई चीज़ें क्या है। जैसे कभी-कभी क्या होता है कि कुछ सेंटेंस दिए जाते हैं और आपको पहचानना होता है कि इसमें से कौन सा active voice है और कौन सा पैसिव वॉइस है, ठीक। तो पहचानेंगे कैसे, या फिर आप जैसे स्पोकन सीख रहे हैं, स्पोकन मतलब अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, तो आप इसका प्रयोग उसमें भी कर सकते हैं, ठीक। जैसे हमने यहाँ पे एक इंग्लिश या हिंदी सेंटेंस, जैसे हिंदी लिखा है तो उसका हिंदी में पैसिव बनाना है तो ऐसे बना लेना। पेड़ उगते हैं, उसी को अगर हमें चेंज करना है पैसिव वॉइस में, पेड़ उगाए जाते हैं, ठीक है। अब जैसे अंग्रेजी है तो ट्री, ट्रीज जो है वो ग्रो, याद रखना ट्रीज प्लूरल सब्जेक्ट है, इसलिए हम यहाँ पे ग्रो में यस यस नहीं लगा रहे हैं, ताहती है वाला। तो ट्रीज ग्रो, और इसका जो पैसिव बन जाएगा ट्रीज आर ग्रोन, ठीक है। इसमें बाई नहीं लगाया जा रहा है गाइस, क्योंकि बाई इसलिए नहीं लगाया जा रहा है कि हम यहाँ पे Translation केवल कर रहे हैं, ठीक है। और ऑब्जेक्ट यहाँ पर है ही नहीं, कहने का मतलब इसमें सब्जेक्ट नहीं है। सब्जेक्ट कौन होता है, कहने का मतलब यहाँ पे सब्जेक्ट एक प्रकार से पेड़ काम कर रहे हैं, लेकिन जिसमें क्रिया होगी और क्रिया को करने वाला होगा, तो जो करने वाला होता है उसी को तो सब्जेक्ट कहते हैं ना। तो इसमें अधिकतर आपको सब्जेक्ट नहीं मिलेंगे, तो इनका आप ऐसे भी पैसिव बना सकते हैं।
Tree grow, trees are grown, third form लगा करके, और ग्रो ट्रीज जो है वो ऑब्जेक्ट जो है वो आपका प्लूरल है, तो इसलिए हमने यहाँ पे आर लगाया। राम लव्स, राम प्यार करता है, राम इज लव्ड, राम को प्यार किया जाता है। तो ये Translation है एक प्रकार से। अफर्मेटिव सेंटेंस जितने भी हैं, मैं पढ़ता हूँ, I read, मुझे पढ़ाया जाता है, I am read, right. वह नहीं मारता है, यह निगेटिव सेंटेंस आ गया, वह नहीं मारता है और उसे नहीं मारा जाता है, यह पैसिव हो गया और ये active हो गया, ठीक, एक प्रकार से। तो इसका Translation हम कर रहे हैं, तो he does not beat, he is not beaten. यहाँ पे देखो मारना जो है वो यह सिंगुलर ओवरऑल ऑब्जेक्ट है, तो यहाँ पे हमने आपको is not लगा लिया, ठीक। सोनी बात नहीं करती है, सोनी से बात नहीं की जाती है, तो Soni does not talk, Soni is not talk it. यहाँ पे भी एक और है, मैं नहीं जाता हूँ, I do not go, मुझे नहीं बुलाया जाता है, I am not called, ठीक है। तो रूल वही है गाइज, बिल्कुल ये Translation केवल सिखाया जा रहा है कि ऐसे भी सेंटेंस कहीं पे दिए जाएं तो उनके भी आसानी से आप बना सकते हैं। और इधर आ जाओ, ये what type वाला जैसे हो गया आपका, क्या हम पढ़ते हैं, क्या हमें पढ़ाया जाता है, do we study, are we studied, क्या राजू गाता है, डज राजू सिंग, क्या राजू से गवाया जाता है, इज राजू संग, राइट। क्या गाय खाती है, गाय को क्या खिलाया जाता है, या गाय क्या खाती है, गाय को क्या खिलाया जाता है। तो आप इसका अंग्रेजी व्हाट डज काउ ईट और इसका अंग्रेजी what is cow eaten, right. तो दोनों सिंपल है, आप दोनों को समझ सकते हैं और बिल्कुल आसानी से आप अंग्रेजी बना भी सकते हैं। एक सेंटेंस हमने आपको यहाँ पे अलग से दिखा दिया हुआ है कि वह कौन सा गाना गाता है, याद रखना इसमें सब्जेक्ट भी है, ऑब्जेक्ट भी है, वर्ब भी है। वह जो है सब्जेक्ट है, कौन सा क्वेश्चन वर्ड है, गाना क्या है, गीत एक प्रकार से जो है एक ऑब्जेक्ट हो गया, और गाता क्या है, वर्ब है। तो इसका अंग्रेजी बनाया which song does he sing, यहाँ पे है उससे कौन सा गाना गवाया जाता है, तो which song is he sung. तो इस सेंटेंस को आप चाहें तो ऐसे भी बना सकते हैं कि which song is sung by him, जैसे हमने आपको स्टार्टिंग वाले वीडियो में बताया, ठीक है, मतलब शुरुआत में इस वीडियो में जो बताया। तो जिसमें कहने का मतलब इन सेंटेंसों में आप पकड़िए, पहचानने की कोशिश कीजिए कि आखिर बाई का प्रयोग तब लगाते हैं जब ऑब्जेक्ट हमारा सब्जेक्ट जो हो उसे ऑब्जेक्ट बनाने की ज़रूरत हो।
और वह आपके active voice में होना चाहिए। अगर active voice में नहीं है तो पैसिव में वो ज़रूरत नहीं है, अगर है तो फिर तो बाई लगा करके उस ऑब्जेक्ट को हमें, उस सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के रूप में यहाँ पे लिखना पड़ेगा। ठीक, तो गाइज ये रहा आज की वीडियो में, और मुझे पूरा उम्मीद है कि आप इन सारी चीज़ों को समझ चुके होंगे। बाकी जहाँ भी चीज़ें नहीं समझ में आई हैं उसके लिए आप कमेंट करें और वीडियो को पूरा देखें, जैसा मैंने कहा उस तरीके से चलो हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। फिर भी कहीं कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट करें, इसके लिए हम आपको अलग से वीडियो बनाएंगे। और आज के वीडियो में बस इतना ही गाइज, और मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ में। तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.